Principles of Development Students will describe the principle of development. Today we will discuss interaction with environment in early childhood, care and education. Children learn from interaction with environment and with other children and adults. हर बच्चा जो एक महाल में रहता है वो दूसरे बच्चों के साथ भी उसका तालुक बनता है और इसके इलावा वो बड़ों के साथ भी एक रिश्टेदारी में एक तालुक में नजर आता है. The physical interaction children have as they touch and explore, manipulate and experiment with the physical world around them and this world promotes their physical and cognitive development. छूना और उसके बाद उसे explore करना आप देखें चोटा सा बच्चा होता है तो वो पहले चीज़ों को देखेगा और फिर उसको अपनी दुनिया में उसको नजर आता है कि साथ बड़े भी बैठे हुएं और वो हर चीज़ों को छूके हाथ लगाके अपने मुमें डालना श अजर आएगी और आपने देखना है कि इसके साथ साथ जब वो जिस्मानी तौर पर बढ़ने हैं तो साथ उनकी cognitive development जिसे हम कहते हैं जहनी नशोनमा भी हो रही होती है और यह बड़ा वाज़े है कि जब वो मौशरती तौर पर जब वो समाजी तौर पर एक दूसरे से मिलते हैं तो उनकी एक development की वजाए हम देखते हैं कि वो बन्यादी तौर पर मुकमल तौर पर उसकी नशोनमा हमारे सामने नजर आ रही होती है वो खेलता है बच्चों के साथ वो काम करता है इसके साथ साथ वो तावन करना सीख जाता है जिसके जरीए से उसकी जहनी जजबाती जिस्मानी नशोनमा मुम्किन हो जाती है पूरे इस आपके जो यह असूल हम आज डिसकस कर रहे हैं प्रिंसीपल ओफ डिवेलप्मेंट और इंटरक्शन विद इन्वार्मेंट इसमें देखें के आपका महौल बच्चा बच्चे के ट्वाइज खलोनों के साथ साथ आप देखें के प्री स्कूल में जितना स्टाफ ह उसके बड़े हैं सब के साथ मिलके वह बेतरीन तरीके से एपनी जो नशनमा है वो ममकिन बना रहा होता है तो इस लिए इस सारी जो नशनमा है इसके लिए आपको बच्चे को एक तलुक बनाना होता है उसके महौल के साथ शीकरिया